ये possible है कि अपने दातों को aggressively brush करने से आपको ठंडे और गरम खाने को लेकर sensitivity की problem हो सकती है। शिकारियों के सामने हमारे पूरवजों को ज्यादा खतरनक दिखाने के लिए ही हमारी body ने goose bumps evolve किये हैं। According to scientists हम 80 क्यों लेते हैं इसका अभी तक पता नहीं है। बस एक अंदाजा है कि ये brain temperature को कम करता है। अगर आपको लगता है कि steel मजबूत और टिकाओ है तो आपकी हट्डियां उससे 5 गुना जारा मजबूत हैं। उन्हें तोड़ना मुश्किल है इसलिए जब आप ऐसा करते हैं तो बहुत दर्द होता है। आपकी blood vessels यानि खून की नसें इतनी लंबी हैं कि प्रतुई को चार बार तक लबेट सकती है। इस दुनिया में मौजब इंसान ही एकलोता ऐसा जानवर है जिसकी ठुट्डी होती है। क्या आपको पता है जैसे ही आप सांस लेते हैं तो ज्यारता हवा एक नतुने से ही अंदर और बाहर जाती है। और कुछ घंटों के अंतर में ही ये काम आटोमेटिकली दूसरे नतुने पर शिफ्ट हो जाता है। आपकी टोटल बाडी वेट का 8% आपकी बाडी में मौज़ूद ब्लेट से आता है। उगलियां मोडने पर जो आवाज आती है वो असल में आपकी बाडी जॉइंट में मौज़ूद एर बबल के बस्ट होने की आवाज होती है। जब भी आप सोग कर उठते हो तो आप अपने सपने का 50% तक भूल जाते हो और 10 मिनिट्स की अंदर 90% तक आखों की एक्ट्रा ओकिलर मसल बॉडी की सबसे तेज मसल है जो आपकी दोनों आखों को आदे मिली सेगेंड में मूज़ कर सकती है। दातों को स्केलेटन सिस्टम का हिस्सा माना जाता है लेकिन उन्हें हड़ीयों के रूप में नहीं गिना जाता। आपके हाथ की 50% सकती आपके हाथ की पिंकी उंगली में होती है और बिना उसके हमारी पकड़ मज़ूद नहीं होगी। आपकी आँखों का वेटेनल पैटन, फिंगर्स के अगॉर्डिंग बहुत ज़्यादा कठिन है इसलिए वेटेनल स्केन, फिंगर्पेंट स्केन से ज़्यादा वहरूसेमंद है। अगर आप अपने हाथ स्ट्रेच करें, तो आपके राइट हैंड से लेफ्ट हैंड की मिडल फिंगर के बीच का डिस्टेंस आपकी बॉड़ी हाइट के बराबर होगा। हम अपनी लाइट में एतनी लाज जनरेट करते हैं, जिससे दो बड़े सुम्यम्पूल भरे जा सकते हैं। अगर कोई हुमन आई डिजिनल कैमरा होता, तो वो 566 मेड़ा पिक्सल का होता। आपका ब्रेन 25 मिलियन जीवी डेटा स्टोर करने की कैपिसिटी रखता है। अगर आप लेफ्ट हेंड़ हैं, तो इसके काफी हाई चांस हैं कि आप लेफ्ट साइड से ही चबाओगे और राइट हेंड़ हैं तो राइट साइड से ही चबाओगे। आपके फिंगर पिंट्स हमेशा उसी तरह से बनेंगे जैसे पहले थे, इससे कुल फर्क नहीं पड़ता कि वो कितने डेमेज हैं। आपकी आइब्रोस के बीच के गैप का भी एक नाम होता है जिससे गलाबेला कहते हैं। साम पिया पेक्षा सुभर आप ज़्यादा लंबे होते हो क्योंकि दिन भर क्राविटी आपकी बोन्स को कंफ्रेस करती रहती है जब तक कि आप बैट पर नहीं चले जाते। इंसान की बोडी में अपना फैट होता है जिससे साथ सावन की टिक्की बनाई जा सकती हैं। और इनके बंध होने से दिन भर में हमारी आखों में आने वाली गंदी की निकल नहीं पाती जो सुभा दिखती है।